ये कहानी एडम की है जो फ्री फायर के क्लोक टार शहर को छोड़ के अमेरिका आके बस गया था उस दिन अमेरिका में हैलोवीन का त्युहार चल रहा था और सब भी लोग उसी का जिशन मना रहे थे हैलोवीन की रात उन लोगों को याद करने के लिए मनाया जाता है जो लोग इस दुनिया में अब नहीं है जैसे कि उनके परिवार वाले सुसाइटी के लोग या जंग में शहीद हुए जवान उन्हीं सभी को याद करने के लिए ये तोहर मनाया जाता है कहा जाता है कि इस दिन दूसरी दुनिया के लोग और हमारी दुनिया के बीच में एक पैसिज खुलता है यानि की एक रस्ता खुलता है और जिन भी शहीद और गुजरे हुए लोगों को याद किया जाता है वो उस रस्ते के जरीए हमारी दुनिया में आते हैं एडम भी हैलोवीन की तयारों में लगा हुआ था उस रात उसके अंकल सकूरा ने उसे डिनर पे बुलाया था मिश्टर सकूरा की वाइफ पिछले चार सालों से लापता थी और तभी से वो थोड़े अजीब से हो गए थे